आप देख सकते हैं एक एंबुलेंस यहाँ से जो निकली है, इसमें भी 22 से 23 वर्षीय युवती जिसको मार करके सड़क किनारे फेंक दिया गया था और वो जयनगर की रहने वाली थी। वहीं हमारे सामने में जो शख्स हैं, इनके बेटी को दो दिन पहले गायब कर दिया जाता है और गायब करने के बाद इनकी बेटी का शव पोखरा से मिलती है। आपको बता दें कि ये राजनगर चिचरी के रहने वाले हैं। जैसा इन्होंने जानकारी दिए हैं कि इनकी बेटी और इनकी पत्नी घर में थी। परसों राजनगर कोठी हाट था, कोठी हाट पर सामान खरीदने के लिए इनकी पत्नी गई थी। घर में अकेली इनकी बेटी थी, बेटी इनकी घर में अकेली थी जिसको गायब कर दिया जाता है। ये लोग लगातार 48 घंटे तक खोजबीन करते हैं, बावजूद भी नहीं मिलती है। आज उनका शव जो है पोखरा से मिला है। सबकी जो स्थिति है उससे बहुत सारी बातें शक के दायरे में आ रहा है। उसे रेप करके मार के फेंक दिया गया है या उनके साथ कौन सी ऐसी घटना घटी है, ये तमाम जानकारी हम आपको देंगे। खासकर बिहार में जहां दो दो बेटियों का कत्ल करके फेंक दिया गया हो और वो भी 22 से 23 वर्षीय लड़की, वहीं 18 से 19 वर्ष की लड़की जिसको हत्या करके फेंक दिया गया है। तो ये दो दो घटना एक साथ आज देखने को मिली है, जिसका पोस्टमार्टम होने के लिए मधुबनी सदर हॉस्पिटल लाई गई है। हम जानकारी लेते हैं कि घटना का क्या कारण है। आपका नाम क्या है?
हमारा किशुन ठाकुर है।
जी, आपका घर?
घर चिचरी बुज़ुर्ग राजनगर।
राजनगर। कैसे घटना घटी है?
अब वो क्या बोलते हैं जो है सो दो आदमी था एक परिवार और एक लड़की। रविवार को जो है सो हाट पर सब्ज़ी उब्जी लेने चला गया। उसके बाद में ये घर में अकेला हो गया। अकेला होने के बाद क्या बोलते हैं आपको जो उधर से फिर आया सब्ज़ी उब्जी लेकर के तो ये घर में नहीं थी।
नहीं थी।
उस वक्त तक था छः बजे तक था घर में घर में लड़की।
हम्म।
जब हाट पर गया सब्ज़ी उब्जी लाने के लिए तब तक था। उसके बाद उधर से जो आया तो नहीं था।
उसके बाद तो फिर क्या हुआ?
उसके बाद खोजने लग गए इधर उधर जिस जिस जगह हुआ नहीं मिला।
आप घर पे नहीं थे?
हम नहीं थे घर में। हम हम आपको नेपाल में रहते हैं।
आप कहाँ थे? क्या करते हैं नेपाल में?
ये फर्नीचर का काम करते हैं।
तो फिर आपको क्या लगा?
हमको जैसा आज क्या बोलता है रविवार हो गया सोमवार को जो है चार बजे सुबह फ़ोन गया तो हमने उधर से चल दिए तो हम इधर बारह बजे पहुँचे।
हम्म। आज?
आज नहीं कल कल।
कल? तो क्या हुआ है अभी?
अभी वही जो है सो हम इसको फिर खोजे हर जगह तो नहीं मिला तो ये तालाब में था।
एफआईआर करवाए थे?
एफ़ आर करवाए थे करवाए थे।
जी, गुमशुदगी का एफआईआर करवाए थे।
जी।
क्या लगता है? तो आप आए उसके बाद आज क्या हुआ है?
आज जो है सो जो है सो फिर पुलिस को बुलाए। बुलाने के बाद जो है
माने कहाँ पे आपकी बेटी की लाश कहाँ मिली है?
हम क्या बोलता है बिसारा थान वो एक तालाब में था।
तालाब में था।
हाँ।
तालाब में किस स्थिति में थी?
ऐसे ऐसे गिरा हुआ था। पानी में हाँ पानी में था।
पोखरा में। उसके साथ में क्या किया गया है?
अब ये चीज़ तो हम नहीं बता सकते क्योंकि नहीं देखे हैं।
क्या कारण है?
क्योंकि क्योंकि उसके मुख पर ये सब पर खून वून लगा हुआ है, लगा हुआ है।
जी। और क्या था?
और तो गला में जो है सो उसका ओढ़नी बांधा हुआ था,
गला ओढ़नी से लपटा हुआ
हम्म।
उसमें गांठ लगा हुआ था।
क्या शंका कर रहे हैं?
उसको मारा गया।
मारा गया है वही।
कौन मारा है?
अब ये चीज़ तो नहीं बता सकते क्योंकि देखे नहीं है।
कोई कारण तो हो रहा होगा।
हाँ कारण है इससे पीछे वाला।
क्या नाम है?
मेरा नाम पवन ठाकुर है मेरा जीजा जी हैं।
कौन है ये? क्या कारण है?
कारण यही है इन लोग से पहले बाद में झगड़ा तगड़ा हुआ था बगल बगल के एक साल बगल से। और
किससे झगड़ा हुआ था आपको?
बोलिए बोलिए नाम बोलिए।
था उसी जगह उस जगह सत्यनारायण था, वो सत्यनारायण उसके साथ में हाँ सत्यनारायण नाम था।
क्या नाम? पूरा नाम बोलिए।
सत्यनारायण ठाकुर है ना?
हाँ ठाकुर, उससे साथ में हुआ था।
जी।
आ, वो धमकी दिया था हमको।
धमकी दिया था वो।
कब दिया था धमकी?
आज एक बरस लगभग हो गया।
क्या कहा था?
ऐसे बोला था कि मतलब जो है सो हम देख लेंगे बाद में जो है सो मारेंगे, पीटेंगे, ये क्या करेंगे, नहीं करेंगे, ये सब बोला था उस समय।
आपकी बेटी का जो है सो लव प्यार का चक्कर नहीं ना था?
ये सब नहीं था, ये सब नहीं था, ये सब कुछ नहीं था।
कोई नहीं था। तो ये सिर्फ और दुश्मनी का मामला है।
हाँ ये सिर्फ़ दुश्मनी का मामला था।
जी।
देखिए क्या हो रहा है।
अभी आप जो देख रहे हैं ये राजनगर चिचरी के रहने वाले हैं और इनकी बच्चियां जो 18 से 19 वर्ष की है उनको घर से अगवा कर लिया जाता है। रविवार को इनकी पत्नी जब राजनगर कोठी हटिया पर हाट करने के लिए पहुंचती है, उस दरमियान इनकी बेटी अकेली घर में रहती है और घर में अकेली रहने के कारण जैसा ये आरोप लगा रहे हैं कि एक साल पहले इनके पड़ोसी के साथ में झगड़ा हुआ था और वो धमकी भी दिया था कि हम देख लेंगे, उस पर ये आरोप लगा रहे हैं। तो आरोप कितना सत्य है ये जांच का विषय है, लेकिन दिन जिस प्रकार से अपराध की ग्राफ बिहार में बढ़ रही है और खासकर बच्चियों पर जिस प्रकार से हमला हो रहा है, कहीं रेप का मामला है तो कहीं मर्डर का मामला है तो कहीं किसी और कारण से बच्चियों को अगवा कर लिया जाता है। तो वहीं आपको बता दें कि जिस प्रकार से इनकी बेटी को दर्दनाक मौत दी गई है, दर्दनाक हत्या की गई है, ये हमारे मिथिलांचल के लिए कलंकित करने वाला घटना है। वहीं आपको बता दें कि दूसरा घटना जो जयनगर से आई है, जय जयनगर राजपुताना टोल से आई है, जहां बचिया शादी में वो बचिया पहुंची थी, शादी वाले समारोह से उनको अगवा कर लिया जाता है और उनका डेड बॉडी सड़क के किनारे मिलता है। तो ऐसे में आप समझ सकते हैं कि हमारी बेटियां कितना सुरक्षित है। साथ में आपको बता दें कि यहाँ का प्रशासनिक व्यवस्था कितना तेज तर्रार है, ये भी सवाल के घेरे में है। हम सवाल उठाएंगे क्यों नहीं, जब प्रशासन का तंत्र मजबूत नहीं होगा तो अपराधी ऐसे घटना करते रहेंगे। इससे पहले आपने देखा कि बस कलुआही प्रखंड में पति पत्नी को रात में डीजे बजाने के कारण गोली मार करके हत्या कर दिया गया था। ये भी हम अपने घटना दिखाए हैं। यही बगल में तीन मधुबनी बाजार से, मधुबनी शहर से सटे चार से पाँच किलोमीटर की दूरी पर मोहनपुर गांव है, जहां दो दो हत्याएं हो चुकी है। तो वहीं आपको बता दें, ये घटना जो लगातार घट रही है, यहाँ के प्रशासन के ऊपर में सवाल उठता है कि आपका तंत्र कहाँ गया। आपके तंत्र फेल होने के कारण ये घटना घट रही है और ऐसे अपराधी बेलगाम होकर के घटना को अंजाम दे रहे हैं। आप लोग इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा। जो मधुबनी में अपराध की जो ग्राफ है किस प्रकार से बढ़ रही है और प्रशासन किस प्रकार से सोई है, ये सवाल उठता है यहाँ के प्रशासनिक व्यवस्था पर। और अपराधी जो इतने बेखौफ होकर के इस प्रकार के अंजाम दे रहे हैं, कहीं ना कहीं मधुबनी को हिला देने वाली ये घटना है। इनसे जानकारी लेते हैं कि इस घटना को लेकर के क्या कहना चाहेंगे। दो दो बचिया की लाश यहाँ पर आई है, ये हमारे समाज को मर्माहत करने वाली घटना है। इस घटना को।